नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं शैली और आप देख रहे हैं NJP इंडिया। चंडीगढ़ से आज बड़ी खबर है। ई टेंडरिंग की सरकारी नीति के विरोध में प्रदर्शन करने पहुंचे सरपंचों को पुलिस ने उस समय दौड़ा दौड़ा कर पीटा जब वह बैरिकेड्स पार करने लगे। कल एनजेपी के इस प्लेटफॉर्म से हमने कहा था कि सरकार व सरपंचों के बीच टकराव बढ़ सकता है। सरपंच एसोसिएशन के रुख को देखते हुए हमने ऐसा कहा था। पुलिस कार्रवाई के बाद प्रदर्शनकारी सरपंच खफा है। सरपंचों व सरकार के बीच टकराव के आसार पहले ही देखने को मिल रहे थे। सीएम आवास के घेराव के लिए चंडीगढ़ कूच करने जा रहे सरपंचों को पुलिस ने पहले पंचकुला में ही रोक दिया। पुलिस ने सरपंचों को रोकने के लिए बैरिकेड्स लगाए थे, लेकिन सरपंच बैरिकेड्स पर चढ़ने लगे, जिसके बाद पुलिस ने उन्हें रोकने की कोशिश की तो काफी धक्का मुक्की भी हो गई। माहौल इतना गर्मा गर्मी में हो गया कि पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। हालांकि इससे पहले हंगामा बढ़ने पर सरकार की ओर से सीएम के ओएसडी भूपेश्वर दयाल को सरपंचों से बातचीत करने के लिए भेजा गया था, लेकिन सरकार की यह कोशिश नाकाम रही। सरपंच दो लाख रुपए के अधिक से विकास कार्य ई टेंडरिंग से करवाने के नियम को पूरी तरह रद्द करने की मांग कर रहे हैं। panchkula chandigarh बॉर्डर पर पुलिस के द्वारा रोके जाने के बाद सरपंच धरने पर बैठ गए। प्रदर्शनकारी सरपंचों ने कहा कि अब यह धरना तभी उठेगा जब उनकी मांगे पूरी मानी जाएगी। कुछ दिन पहले भी सरपंचों ने पंचकुला में प्रदर्शन किया था। तब सरकार ने राज्य के ग्रामीण विकास एवं पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली से उनकी मीटिंग तय की गई थी, लेकिन इस मीटिंग में मंत्री बबली ने हाथ खड़े कर दिए। उन्होंने सरपंचों से यह कहा कि उनके हाथ में कुछ नहीं है, इसके बारे में यह सीएम मनोहर लाल से बात करेंगे। इससे सरपंच भड़क गए और एक मार्च को चंडीगढ़ में सीएम आवास को घेरने का ऐलान कर दिया। इस बीच किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी और नवीन जयसिंह भी सरपंचों के प्रदर्शन में शामिल होने के लिए पहुंच गए। जाहिर है यह मामला अभी तूल पकड़ेगा। देखना यह है कि सरकार झुकती है या फिर टकराव बढ़ता जाएगा।